Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम आपको कॉम्प्रिहेंशन बताने वाले हैं, यानी कि आपको जो एक अनसीन पैसेज दिया जाता है जिसको पढ़ के आपको नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर देने होते हैं। और ये जो कॉम्प्रिहेंशन है ये कॉम्प्रिहेंड वर्ड से बना हुआ है, जिसका मतलब ये होता है समझना। यानी कि फ्रेंड्स, जो आपको अनसीन पैसेज दिया गया है उसे आपको समझना होता है और उसको समझकर नीचे दिए गए क्वेश्चन के आंसर आपको देने होते हैं। इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आपको उसी पैसेज में से छांट के आंसर लिखना है। और फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन के माध्यम से दो चीज़ें टेस्ट की जाती हैं। एक तो आपका रीडिंग कैसा है, यानी कि किसी भी लैंग्वेज को पढ़कर आप उसको कितना समझ पाते हैं, ये चीज़ आपका टेस्ट करना होता है, या फिर आप आपका वोकेबलरी कितना अच्छा है, ये दो चीज़ें टेस्ट करने के लिए आपको ये क्वेश्चन दिया जाता है। वैसे तो फ्रेंड्स अगर देखा जाए तो ये जो पैसेज मैंने लिया है आज, ये क्लास टेंथ पर बेस्ड है, क्लास टेंथ लेवल का है, बट ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप क्लास ट्वेल्थ में या फिर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं फ्रेंड्स, ये जो पैसेज यहाँ पे दिया गया सबसे पहले इसको समझते हैं। सबसे पहले कहा गया कि good deeds may be done by anyone in any walk of life. तो फ्रेंड्स यहाँ पे इतने सारे वर्ड इसमें दिए गए होते हैं पूरे पैसेज में, और ये जाहिर सी बात है कि आपको इसमें से सारे वर्ड का मीनिंग तो नहीं आएगा, लेकिन फिर भी फ्रेंड्स इसको समझने का तरीका ये है कि आपको जितने की हिंदी आ रही है, जितने का मीनिंग आपको आ रहा है, बस उतना ही आप हिंदी में बोलिए, और जिस जिस वर्ड का मीनिंग आपको नहीं पता है उसको आप इंग्लिश में ही बोलें। हिंदी में इंग्लिश को मिक्स करके आप वैसे ही उसको समझते जाएं और बोलते जाएं। तो इस तरीके से अगर आप करते हैं तो आप पूरे पैसेज को आसानी से समझ पाएंगे। जैसे देखिए, good deeds may be done. Good deeds, मान लीजिए आपको ये डीड्स का मीनिंग नहीं पता है, डीड का मीनिंग नहीं पता, आप कह सकते हैं अच्छे डीड्स या फिर सीधे गुड डीड्स कह सकते हैं। Good deeds may be done, done may be done, यहाँ पे मे बी का यूज हुआ है, यानी कि की जा सकती है। Good deeds may be done, good deeds की जा सकती हैं बाय एनी वन, यानी किसी के भी द्वारा। गुड डीड्स किसी के भी द्वारा की जा सकती है। In any walk of life, यानी कि जीवन के किसी भी क्षेत्र में, किसी भी वॉक में। अच्छे कार्य, वैसे डीड्स का मतलब कार्य होता है, यानी कि अच्छे कार्य जीवन के किसी भी क्षेत्र में किए जा सकते हैं। ये पहले लाइन का अर्थ है कि good deeds may be done by anyone in any walk of life, यानी कि अच्छे कार्य किसी के भी द्वारा और जीवन के किसी भी क्षेत्र में किए जा सकते हैं। अब देखिए इसके बाद इसका कुछ एग्जाम्पल भी दिया गया है, जैसे बाय the soldiers, यानी कि एक सोल्जर के द्वारा इन बैटल फील्ड, बैटल फील्ड में गुड डीड्स की जा सकती हैं। एक सोल्जर के द्वारा बैटल फील्ड में यानी युद्ध के मैदान में अच्छे कार्य किए जा सकते हैं। By the women in the home, यानी कि महिलाओं के द्वारा घर में किया जा सकता है। अच्छे कार्य महिलाओं के द्वारा घर में भी किया जा सकता है। The nurse in the hospital, और नर्स के द्वारा हॉस्पिटल में अच्छे कार्य किए जा सकते हैं।
The boy at school, यानी कि स्कूल में एक लड़के के द्वारा भी अच्छा कार्य किया जा सकता है। और the inventor in the laboratory, या फिर एक इन्वेंटर के द्वारा लेबोरेटरी में भी अच्छा कार्य किया जा सकता है। मान लीजिए आपको इन्वेंटर और लेबोरेटरी का मीनिंग नहीं पता, तो आप इसको ऐसे ही समझ सकते हैं कि इन्वेंटर के द्वारा और the inventor in the laboratory, यानी कि इन्वेंटर के द्वारा लेबोरेटरी में अच्छे कार्य किए जा सकते हैं। इसको ऐसे ही समझिए। Such performance is the happiness, such performance is the happiness, यानी कि ऐसे जो कार्य होते हैं, सच परफॉर्मेंस का मतलब हो गया ऐसे कार्य, इज द हैप्पीनेस यानी खुशी होते हैं, ऐसे जो कार्य होते हैं वो खुशी देते हैं, बोथ ऑफ द डूअर यानी कि करने वाले के लिए भी, जो लोग अच्छे कार्य करते हैं, डूअर का मतलब करने वाला, do means करना, ई आर लग गया तो करने वाला। तो सच परफॉर्मेंस यानी कि ऐसे जो कार्य होते हैं, इज द हैप्पीनेस, वो एक खुशी होती है, बोथ ऑफ द डूअर यानी उस अच्छे कार्य को करने वाले के लिए भी, and of those for whom it is done, और उनके लिए भी जिनके लिए यह अच्छा कार्य किया गया है। जैसे मान लीजिए अगर हम किसी के लिए कोई अच्छा कार्य कर देते हैं, कोई भला कार्य करते हैं, किसी की भलाई हो जाए जिससे, तो जिसके लिए वो काम किया गया उसको तो खुशी मिलेगी ही, उसके लिए वो हैप्पीनेस होता ही है, लेकिन जो उस काम को करता है उसके लिए भी वो एक हैप्पीनेस होती है, उसको भी खुशी मिलती है। अगर आप किसी का कोई हेल्प कर देते हैं तो आपके मन को भी संतुष्टि मिलती है, आपको भी खुशी मिलती है। तो वही चीज़ यहाँ पे कहा गया कि such performance is the happiness both of the doer. ऐसे जो परफॉर्मेंस होते हैं, ऐसे कार्य जो होते हैं, मान लीजिए परफॉर्मेंस का भी मतलब नहीं पता, तो ऐसे आप कह सकते हैं कि ऐसे जो परफॉर्मेंस होते हैं is the happiness of the doer, ये डूअर के लिए भी एक हैप्पीनेस होता है, and of those for whom it is done, और उनके लिए भी जिसके लिए इस कार्य को किया गया है, दोनों को खुशी देते हैं। The memory of a good deed, और एक गुड डीड की जो यादें हैं, जो मेमोरी है, the memory of a good deed, good deed की जो मेमोरी है, इंस्पायर, वो प्रेरित करती है। गुड डीड की मेमोरी इंस्पायर यानी प्रेरित करती है अदर्स यानी दूसरों को भी। गुड डीड की मेमोरी दूसरों को भी प्रेरित करती है to do likewise, to do likewise यानी कि ऐसा करने के लिए, ऐसा करने के लिए प्रेरित करती है, विद their fellow man यानी अपने साथियों के साथ। अच्छे कार्य की जो मेमोरी है वो दूसरों को भी अपने साथियों के साथ अच्छा काम करने के लिए प्रेरित करती है, इंस्पायर करती है। तो ये पूरा पैसेज यहाँ पे दिया गया था। तो I hope अब इतना आपको समझ में आ गया होगा। देखिए अगर इसमें कोई टफ मीनिंग, वैसे देखा जाए तो इस पैसेज में कोई बहुत खास कोई टफ मीनिंग नहीं था। अगर कोई टफ मीनिंग रहता है जिसका आपको मीनिंग नहीं भी पता है तो उसको आप इंग्लिश में ही बोलते हुए चलिए, और आपको अगर आप पूरा सेंटेंस ऐसे पढ़ेंगे तो आपको उसमें से ज़रूर कुछ ना कुछ समझ में आएगा कि इसका सेंस क्या है। अगर आप एग्जैक्ट मीनिंग नहीं निकाल पाते पूरे सेंटेंस का तो कम से कम उसको आप समझ पाएंगे कि इसका क्या मीनिंग हो सकता है। तो इस तरीके से आपको इस पैसेज को समझना होगा।
अब देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन दिया गया है, where does the performance of good deed lead to. तो लीड टू का मतलब क्या होता है कि वो हमें किस ओर ले जाता है, किस दिशा में ले जाता है। Where does the performance of good deed lead to, यानी कि गुड डीड के कार्य का क्या परिणाम होता है, ये किस ओर हमें ले जाता है, ये यहाँ पे पूछा गया है। तो जैसा कि यहाँ पे आप देखेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन में से इसका आंसर लिखने का ट्रिक क्या है, क्वेश्चन में से आप किसी एक दो वर्ड को आप पैसेज में ढूंढेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए परफॉर्मेंस वर्ड दिया गया है और ये वर्ड इस लाइन में आया हुआ है, such performance is the happiness both of the doer and of those for whom it is done. इसका परिणाम क्या होता है, अगर हम अच्छे कार्य करते हैं तो कार्य करने वाले को भी खुशी मिलती है और जिसके लिए वो काम किया गया उसको भी खुशी मिलती है। यही इसका परिणाम होता है। तो वही चीज़ आप इसके आंसर में लिख सकते हैं। अब आंसर कैसे हम लिखेंगे, आंसर की शुरुआत कैसे करें। आप में से बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि बस जहां पे ये दो तीन वर्ड मैच कर रहा है जिस सेंटेंस में, फुल स्टॉप से लेकर फुल स्टॉप तक वो पूरा का पूरा सेंटेंस लिख लेते हैं। वैसे अगर देखा जाए तो कुछ केसेस में ये बिल्कुल सही भी हो जाता है, कुछ जगहों पर ये सही भी रहता है, लेकिन सभी जगह पर इसको करेक्ट नहीं माना जा सकता है। आंसर लिखने का जो तरीका है, सबसे पहले आप क्या करेंगे, क्वेश्चन में से आपको सब्जेक्ट को ढूंढना है। जो भी क्वेश्चन दिया गया है आपको सबसे पहले उस क्वेश्चन में से सब्जेक्ट को ढूंढना है, क्योंकि आंसर जब भी हम लिखते हैं तो वो एक असर्टिव सेंटेंस होता है। जो क्वेश्चन होता है वो एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है और जब हम उसका आंसर देते हैं तो वो एक असर्टिव सेंटेंस होता है। और असर्टिव सेंटेंस का स्टार्टिंग हम किससे करते हैं, सब्जेक्ट से करते हैं। तो यानी कि सबसे पहले इसमें आपको सब्जेक्ट ढूंढना होगा, और अगर कोई इंट्रोगेटिव सेंटेंस है तो उसमें सब्जेक्ट आपको कहाँ पे मिलेगा, हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट कहाँ पे आता है, हेल्पिंग वर्ब के बाद आता है। अब जैसे देखिए इसमें हेल्पिंग वर्ब क्या लगा है, डज। तो डज के बाद इसमें क्या आया, द परफॉर्मेंस, और परफॉर्मेंस के साथ यहाँ पे देखिए ऑफ से इसको जोड़ा गया है, यानी कि केवल परफॉर्मेंस ही इसका सब्जेक्ट नहीं है, the performance of good deed ये यहाँ तक पूरा इसका सब्जेक्ट है, क्योंकि इसके बाद यहाँ पे वर्ब आया हुआ है लीड, यानी कि जो हमारा हेल्पिंग वर्ब है और जो मेन वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में जो भी आया है वो क्या है, हमारा सब्जेक्ट है। तो यहाँ यानी कि इस सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है, the performance of a good deed, the performance of good deed ये हमारा सब्जेक्ट है। तो सबसे पहले आप इसमें सब्जेक्ट लिखेंगे, the performance of good deed The performance of good deed. और इसके बाद सब्जेक्ट लिखने के बाद आपको देखना होगा कि इसमें हेल्पिंग वर्ब कौन सा लगा है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे डज आया हुआ है। अगर क्वेश्चन में डज है तो सब्जेक्ट के बाद आपको क्या लिखना होगा, मेन वर्ब लिखना होगा। इसमें कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं लगाएंगे। क्वेश्चन में अगर डज आया है या फिर डू आया या डिड आया है, do does did, इन तीनों में से कोई भी अगर आया हुआ है हेल्पिंग वर्ब तो वहां पे आपको, अ, हेल्पिंग वर्ब लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है सब्जेक्ट के बाद आंसर लिखते समय। तो देखिए इसमें डज आया हुआ था, जब भी डज आएगा तो आप क्या करेंगे, वर्ब में एस या ई एस ऐड करेंगे। डू आएगा तो सीधे फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, और अगर डिड आएगा तो वर्ब की सेकंड फॉर्म लिख देंगे जो मेन वर्ब हमारा है। तो यहाँ पे डज आया है, यानी कि इसमें जो हमारा मेन वर्ब लीड है इसमें एस ऐड कर देंगे और इस डज को हटा देंगे, यानी कि इसमें डज का यूज नहीं करना है। The performance of good deed और इसके बाद लीड जो हमारा मेन वर्ब है इसको लिखेंगे। अब क्योंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में है तो यहाँ पे आपको एस ऐड करना होगा, क्योंकि इसका रूल क्या है, क्वेश्चन जिस टेंस में पूछा जाता है उसका आंसर आपको उसी टेंस में देना होता है। अब जैसे मान लीजिए आपसे किसी ने पूछा कि क्या तुम कल स्कूल आओगे, और आप उसका जवाब दे दीजिए कि मैं कल स्कूल आया था। अब कोई पूछ रहा है कि क्या तुम कल स्कूल आओगे, और आपने जवाब दिया कि मैं कल स्कूल आया था। अब ये इसका जवाब क्या हो सकता है? उसने पूछा कि क्या तुम कल स्कूल आओगे, फ्यूचर की बात की, और आपने कह दिया कि मैं कल स्कूल आया था, तो ये इसका कोई आंसर नहीं हुआ। आपको कहना पड़ेगा कि मैं कल स्कूल आऊंगा। जब उसने फ्यूचर में क्वेश्चन किया तो आपको आंसर भी फ्यूचर में ही देना है। अब कोई आपसे पूछे कि आप, म, क्या कर रहे हो, और आप कह दीजिए कि मैं बाजार जाऊंगा। कोई पूछ रहा है आप क्या कर रहे हो, आप, आप कह दो कि मैं बाजार जाऊंगा। आपको कहना होगा कि मैं बाजार जा रहा हूं। अगर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में क्वेश्चन है तो आंसर भी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में होना चाहिए। तो इसीलिए आपको बताया जा रहा है। सबसे पहले सब्जेक्ट हो गया the performance of good deed, और इसके बाद इसमें डज आया था, यानी ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है, तो इसमें हम हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं करेंगे, बल्कि जो मेन वर्ब है उसमें एस ऐड कर देंगे। लीड्स हो गया, और लीड के साथ हमेशा टू का भी यूज होता है, तो लीड्स टू हो जाएगा। The performance of good deed leads to, और हमने यहाँ पे देखा था कि यहाँ पे परफॉर्मेंस आया है और इस सेंटेंस में भी परफॉर्मेंस है, यानी कि इसी में इसका आंसर छिपा हुआ है इसी सेंटेंस में। तो अब लीड्स टू के बाद ये किसकी ओर हमें ले जाता है, खुशी की ओर ले जाता है, खुशी की ओर, यानी कि the happiness. अब यहां से आप इसको ऐड कर सकते हैं, leads to the happiness, the happiness.
अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, हैप्पीनेस के बाद जो भी आया है इसको आप इसमें ऐड कर सकते हैं, both of the doer, both of the doer यानी कि कार्य को करने वाले के लिए भी एक खुशी होती है, and of those, and of those for whom it is done, for whom it is done. तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप इसका आंसर दे सकते हैं कि the performance of good deed leads to the happiness both of the doer and of those for whom it is done. इसका रिजल्ट यही होता है, परिणाम यही होता है, अच्छे कार्य करने का परिणाम यही होता है कि यह कार्य को करने वाले को भी खुशी देता है और जिसके लिए, अ, कार्य हुआ उसको भी खुशी मिलती है। अब देखते हैं इसमें जो दूसरा क्वेश्चन दिया गया है कि what does, what does the memory, what does the memory of a good deed do? Next question इसमें पूछा गया था कि what does the memory of a good deed do, यानी एक अच्छे कार्य की यादें क्या करती हैं। What does the memory of a good deed do, अच्छे कार्य की यादें क्या करती हैं। अब देखिए क्वेश्चन में से आप कुछ वर्ड्स को पकड़िए, जैसे यहाँ पे है the memory of a good deed, और इसके बाद पैसेज में ढूंढिए इसको, तो एकदम लास्ट लाइन जो हमारा है the memory of a good deed, यहाँ पे देखिए ये आया हुआ है पूरा phrase the memory of a good deed. और कुछ जगहों पे ऐसा भी होता है कि आप एग्जैक्ट, अ, वही लिख सकते हैं, इसमें कोई भी आपको चेंजिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है। अब देखिए अगर आप इसको अपने तरीके से भी लिखते हैं, जैसे आपको तरीका बताया गया है कि सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें सब्जेक्ट लिखना है। अगर आपको इसका आंसर देना है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस क्वेश्चन में से सब्जेक्ट को ढूंढेंगे, और सब्जेक्ट इसमें कहाँ पे मिलेगा, जो हेल्पिंग वर्ब है इसके बाद, हेल्पिंग वर्ब डज है, इसके बाद क्या आया, the memory of a good deed. अब यहाँ पे हमारा मेन वर्ब आया हुआ है डू, तो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में जो है वही सब्जेक्ट है, तो यानी कि सब्जेक्ट इसमें हमारा है the memory, the memory of a good deed. अब मेमोरी ऑफ गुड डीड क्या करती है, अब यहाँ पे देखिए इंस्पायर करती है। क्या करती है, इंस्पायर करती है, यानी कि अब ये चीज आप लिखेंगे the memory of a good deed inspires, inspires, और किसे इंस्पायर करती है, अदर्स, यानी दूसरों को, इंस्पायर्स अदर्स, दूसरों को इंस्पायर करती है। क्या करने के लिए, to do likewise with their fellow man. इसमें ये पूरा का पूरा आप ऐसे ही नोट कर सकते हैं, to do likewise, to do likewise with their fellow men, with their fellow men. तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो जो तरीका आपको बताया गया है आंसर लिखने का, बिल्कुल उसी तरीके से ये सेंटेंस पूरा लिखा भी गया है। तो आप एग्जैक्ट इसी सेंटेंस को यहाँ पे एज it is लिख सकते हैं। The memory of a good deed inspires others to do likewise with their fellow man. तो I hope friends आपको ये दोनों के आंसर समझ में आए होंगे। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, इसमें कुछ वोकैबुलरी बेस्ड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कोई एक ईडियम दे दिया और उसका मीनिंग पूछ लिया, पैसेज में से ही कोई एक ईडियम अगर यूज हुआ है तो उसको दे दिया और उसका मीनिंग आपसे पूछ लिया जाएगा कि इसका मीनिंग क्या है। या फिर इसमें कोई एक वर्ड दे देगा और बोलेगा कि इस पैसेज में ऐसा कौन सा वर्ड यूज हुआ है जो इसका सिनोनिम है या फिर इसका एंटोनिम है, अपोजिट वर्ड है। इस तरीके से वोकैबुलरी बेस्ड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, find out a word in the passage, यानी कि पैसेज में एक ऐसे वर्ड को ढूंढिए। Find out a word in the passage, passage में एक ऐसे शब्द को ढूंढिए which is the opposite of sadness, जो सैडनेस का अपोजिट है, सैडनेस का जो विलोम है, उल-, इसका उल्टा है। तो ये चीज़ आपको इसमें बताना है। इस पूरे पैसेज में ऐसा कौन सा वर्ड है जो सैडनेस का अपोजिट है। तो अगर आप इस पूरे पैसेज को देखते हैं तो सैडनेस का मतलब दुख होता है और हैप्पीनेस का मतलब खुशी होती है। अब देखिए क्या इसमें हैप्पीनेस यूज हुआ है, तो यहाँ पे देखिए आपको मिल गया हैप्पीनेस वर्ड, हैप्पीनेस यहाँ पे यूज हुआ है और सैडनेस का अपोजिट हैप्पीनेस होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक वर्ड तो मिल गया हैप्पीनेस, जो सैडनेस का अपोजिट है, लेकिन क्या आप इसके आंसर में केवल एक वर्ड ही लिखेंगे हैप्पीनेस? नहीं, ऐसे आपको नहीं करना है। यहाँ पे इसको आप एक सेंटेंस बना के लिखेंगे। कैसे लिखेंगे? सबसे पहले आप लिख सकते हैं कि the opposite word, या फिर कर सकते हैं the word, the word happiness, the word happiness, इसको थोड़ा सा आप सिंगल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर कर सकते हैं। The word happiness is the opposite of, is the opposite of sadness. इस तरीके से आपको इसको एक सेंटेंस में यूज करके लिखना है। ये हो गया the word happiness is the opposite word of sadness. इस तरीके से आप इसका आंसर दे सकते हैं। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो इसमें पूछा गया है, चौथा question, find out a word, find out a word in the passage, Find out a word in the passage which means, which means something done. ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। Find out a word in the passage, यानी कि इस पैसेज में एक ऐसे वर्ड को ढूंढिए which means something done, जिसका मतलब हो समथिंग डन, यानी कि कुछ किया गया, जिसका मतलब हो कि कुछ किया गया। अब देखिए समथिंग डन का मतलब क्या हो गया, कुछ किया गया, जो भी कुछ किया गया है। ऐसा इसमें कौन सा वर्ड है जिसका मतलब है कुछ किया जाना? तो जो भी कुछ किया गया है किसी के भी द्वारा अगर कुछ किया गया है तो उसको हम क्या कहते हैं। अब जैसे मान लीजिए आप कोई सिंगिंग या फिर डांसिंग प्रोग्राम जरूर देखते होंगे, जैसे इंडियन आइडल हो गया, सारे गामापा हो गया, या फिर डांस प्लस हो गया, ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम्स आते हैं। तो जिसमें जब कोई भी, जैसे मान लीजिए डांस प्रोग्राम है और उसमें बहुत सारे कंटेस्टेंट होते हैं, मान लीजिए अगर किसी ने डांस किया तो जो जजेस होते हैं तो वो क्या कमेंट करते हैं कि आपने एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया, आपने एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया। तो परफॉर्मेंस का मतलब क्या है, जो कुछ भी उन्होंने किया, चाहे उन्होंने डांस किया, चाहे उन्होंने गाना गाया, चाहे ढोलक बजाया, बांसुरी बजाया, तो जो कुछ भी किया इसको क्या कहा जाएगा, एक परफॉर्मेंस कहा जाएगा। तो इसमें ये परफॉर्मेंस वर्ड यूज भी हुआ है, यहाँ पे देखिए परफॉर्मेंस, ये वर्ड यहाँ पे यूज भी हुआ है। तो समथिंग डन के लिए इसमें कौन सा वर्ड यूज हुआ है, परफॉर्मेंस यूज हुआ है। अब ये वर्ड आपको इसमें मिल गया, लेकिन इसको भी आपको एक सेंटेंस में लिखना है। तो आप कैसे लिखेंगे, जैसे आपने यहाँ पे लिखा सबसे पहले the word से स्टार्टिंग किया है, तो यहाँ भी आप the word से स्टार्टिंग कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे the word, और इसके बाद किस शब्द का मतलब है, परफॉर्मेंस का मतलब है, तो यहाँ पे आप परफॉर्मेंस का यूज कर देंगे। The word performance, the word performance means, the word performance means, अब इसका क्या मतलब है, समथिंग डन, समथिंग डन। इस तरीके से आप इसका आंसर भी लिख सकते हैं, the word performance means something done. तो फ्रेंड्स इस प्रकार से अगर देखा जाए तो आप किसी भी पैसेज को समझकर सबसे पहले आप उसको समझेंगे और उसके बाद नीचे दिए गए क्वेश्चन के आंसर लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope ये पूरा वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा और आपको ज़रूर समझ में आया होगा कि आप कैसे किसी भी क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं किसी भी पैसेज को पढ़कर। ये अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।